RISHABH IAS ACADEMY के point to Point Program में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है 16 साइकी, जो हाल ही में सुर्खियों में बना हुआ है। तो जानते हैं ये चर्चा में क्यों है। नासा द्वारा किए गए एक हालिया अध्ययन से ज्ञात हुआ है कि मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच मौजूद क्षुद्रग्रह 16 साइकी पूरी तरह से धातु से बना हो सकता है और इसकी अनुमानित कीमत पृथ्वी की समग्र अर्थव्यवस्था से भी कई गुना अधिक है। इस रहस्यमय क्षुद्रग्रह की खोज इतालवी खगोलशास्त्री एनिवेल डी गैस्पारिस द्वारा 17 मार्च अठारह को की गई थी और इसका नाम ग्रीक की प्राचीन आत्मा की देवी साइकी के नाम पर रखा गया था। चूँकि यह वैज्ञानिकों द्वारा खोजा जाने वाला सोलहवां क्षुद्रग्रह है, इसलिए इसके नाम के आगे 16 जोड़ा गया है। अधिकांश क्षुद्रग्रहों के विपरीत, जो कि चट्टानों या बर्फ से बने होते हैं, वैज्ञानिकों का मानना है कि 16 साइकी क्षुद्रग्रह एक बहुत बड़ा धातु निकाय है, जिसे पूर्व के किसी ग्रह का कोर माना जा रहा है, जो कि पूर्णतः ग्रह के रूप में परिवर्तित होने में सफल नहीं हो पाया था। 16 साइकी का हालिया अध्ययन अध्ययन से ज्ञात हुआ है कि जिस तरह 16 साइकी क्षुद्रग्रह से पराबैंगनी प्रकाश परिवर्तित हुआ, वह उसी प्रकार था जिस तरह से सूर्य का प्रकाश लोहे से परावर्तित होता है। हालाँकि शोधकर्ताओं का मत यह भी है कि यदि इस क्षुद्रग्रह पर केवल 10% लोहा भी उपस्थित होगा तो भी पराबैंगनी के प्रकाश का परिवर्तन परावर्तन ऐसा ही होगा। ध्यातव्य है कि धातु के क्षुद्र ग्रह आमतौर पर सौरमंडल में नहीं पाए जाते हैं और इसीलिए वैज्ञानिकों का मानना है कि 16 साइकी क्षुद्र ग्रह का अध्ययन किसी भी ग्रह के भीतर का वास्तविकता जानने में काफ़ी अहम भूमिका हो सकती है। 16 साइकी क्षुद्र ग्रह के वास्तविक मूल्य की बात करें तो नासा के वैज्ञानिकों का मानना है कि 16 साइकी क्षुद्र ग्रह तकरीबन पूरी तरह से लोहा, निकेल और कई अन्य दुर्लभ खनिज जैसे सोना, प्लैटिनम, कोबाल्ट और इरिडियम आदि से मिलकर बना है। ऐसे में नासा की गणना के अनुसार यदि 16 साइकी क्षुद्र ग्रह को किसी भी तरह पृथ्वी पर लाया जाता है तो इसमें मौजूद धातु की कीमत ही अकेले दस हजार क्वाड्रिलियन डॉलर से अधिक होगी, जो कि पृथ्वी की संपूर्ण अर्थव्यवस्था से काफ़ी अधिक है। हालाँकि नासा अथवा किसी अन्य अंतरिक्ष एजेंसी के पास अभी तक ऐसी कोई तकनीक नहीं है जिसके माध्यम से इस विशाल क्षुद्र ग्रह को पृथ्वी पर लाया जा सके, और ना ही कोई अंतरिक्ष एजेंसी ऐसी किसी परियोजना पर कार्य कर रही है।
नासा का साइकी मिशन। नासा ने इस अद्भुत और रहस्यमय क्षुद्र ग्रह का अध्ययन करने के लिए साइकी मिशन की शुरुआत की है, जिसके तहत नासा द्वारा वर्ष 2022 में एक मानव रहित अंतरिक्ष यान भेजा जाएगा, जो कि काफ़ी नज़दीक से इस क्षुद्र ग्रह का अध्ययन कर इसकी संरचना और इसके उद्गम को जानने का प्रयास करेगा। धन्यवाद।